Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग 2022 के एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले की दो वीडियो में हम लोग इसके क्वेश्चंस को कवर कर चुके हैं। लगभग 305 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। इससे आगे के क्वेश्चंस को हम लोग आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस 2022 के हमने टोटल 800 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लिया है, जो पूरे साल के क्वेश्चंस हैं और जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँ कि यदि आपने इससे पहले की दो वीडियोज नहीं देखी हैं तो आप लोग को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। आप लोग वहाँ पर जाकर लिंक पर जाकर अपनी ये दो वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर है नी थ्री हंड्रेड सिक्स नंबर क्वेश्चन। हाल ही में किस देश के राष्ट्र पूर्व राष्ट्रपति रहे मवाई किबाकी का नब्बे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा केन्या के केन्या देश के पूर्व राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो इसका right answer option number D हो जाएगा सुमन बेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया में विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पुस्तक दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष तेईस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे पीएम मोदी के नए प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका right answer option number C हो जाएगा अजय सूद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भाषा की मशहूर लेखिका बीना पानी मोहंती का पचासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? इसका right answer option number A है, उड़िया भाषा की मशहूर लेखिका थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अपने हर गांव में पुस्तकालय वाला भारत का पहला जिला बन गया है? इसका right answer option number B हो जाएगा जामताड़ा, झारखंड। ये झारखंड का जामताड़ा जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स प्रतिवर्ष पच्चीस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय लोक दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय लोक दिवस प्रतिवर्ष पूरे भारत में मनाया जाता है इक्कीस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टीम से संबोधित संबंधित खिलाड़ी कीरोन पोलार्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? इसका राइट आंसर है option number B West Indies. Next question है, हाल ही में प्रौद्योगिकी कंपनी विप्रो के भारत में नए कंट्री हेड कौन बने हैं? तो इसका right answer option number D हो जाएगा सत्य ईश्वरन ईश्वरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन राज्य स्तर पर एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राजस्थान राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष बाईस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली के मुख्य नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका right answer option number B हो जाएगा नरेश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में ऑयल द्वारा भारत का पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बीमा कंपनी डिजिट इंश्योरेंस का नया एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है? तो इसका right answer option number A हो जाएगा जसलीन कोहली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय दलहन एवं अनाज संघ आईपीजीए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दलहन एवं अनाज संघ के नए अध्यक्ष बने हैं friends Bimal Kothari. Option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व लीवर दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स 19 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रफुल्ल कर का तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह एक गीतकार थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय अगले थल सेना प्रमुख कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका right answer option number D हो जाएगा lieutenant general Manoj Pande. Next question है, हाल ही में किस शहर में रेडियो अक्ष नाम से नेत्रहीनों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल लॉन्च हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नागपुर शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह अप्रैल 2022 को किस राज्य ने अपना पिचहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया है? तो हिमाचल प्रदेश ने पंद्रह अप्रैल 2022 को अपना स्थापना दिवस मनाया है, पिचहत्तरवां। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस मनाया जाता है पंद्रह अप्रैल को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश को वर्ष 2023 के लिए तेईस के street child cricket world cup की मेजबानी मिली है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने E Y entrepreneur of the year 2021 का सम्मान जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Falguni Nayar ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स 18 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है फ्रेंड्स 17 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में किस तारीख को प्रतिवर्ष समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौदह अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व आवाज़ दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व आवाज़ दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स सोलह अप्रैल को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? तो अंबेडकर जयंती मनाई जाती है फ्रेंड्स चौदह अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मार्च 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Babar Azam को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बने हैं doctor Manoj Soni. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शहबाज शरीफ भारत के किस पड़ोसी देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका right answer option number C हो जाएगा पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन आईपीएल क्रिकेट में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D Ravichandran Ashwin. Next question है, हाल ही में किस ड्राइवर ने एफआई ऑस्ट्रेलियन ग्रांड प्रिक्स 2022 रे, 2022 रेस जीती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Charles Leclerc ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बना है? इसका right answer option number C हो जाएगा इक्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी 11 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 342, हाल ही में किसे प्रथम लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D Narendra Modi. Next question है, प्रतिवर्ष विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रतिवर्ष होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है 10 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 7 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स में किसने बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Olivia Rodrigo Rodrigo को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने मियामी ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो इसका right answer option number A हो जाएगा कार्लोस अल्कराज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Delhi metro rail corporation DMRC का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Vikas Kumar को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस किसे वर्ष 2021 का सरस्वती सम्मान दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हंगरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिनट फ्रेंड्स सॉरी, इसका जो आंसर हो जाएगा Ramdaras Mishra, option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विक्टर ओरबान किस देश के चौथी बार प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये चौथी बार प्रधानमंत्री बने हैं हंगरी देश के। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड्स 2022 में किसे सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो इसका right answer option number C हो जाएगा drive my car. Next question है, हाल ही में प्रमोद सावंत किस राज्य के लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गोवा राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने स्विच ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B PV Sindhu ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस दिन को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, पाँच अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के नए विदेश सचिव किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है option number B, Vinay Mohan Kwatra को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन एन ए बी एच के नए अध्यक्ष बने हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Mahesh Verma. Next है, हाल ही में कौन भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जी एस आई के नए महानिदेशक बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, doctor S Raju. Next question है, हाल ही में किसने B B C Indian sports women of the year 2021 का पुरस्कार जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मीराबाई चानू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतीस मार्च को पूरे भारत में आनंदी गोपाल जोशी का जन्मदिवस मनाया गया है। यह थी, यह कौन थी फ्रेंड्स? तो यह थी भारत की पहली महिला डॉक्टर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष राजस्थान दिवस मनाया जाता है तीस मार्च को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी कुरियर सेवा कंपनी फेडएक्स के नए सीईओ बने हैं? तो इसका राइट आंसर है option number B, Raj Subramaniam. Next question है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष एक अप्रैल को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ओडिशा राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन आईपीएल क्रिकेट के में अब तक के सबसे ज़्यादा विकेट एक सौ इकहत्तर लेने वाले गेंदबाज बने हैं? तो कौन बने हैं friends? Dwayne Bravo. Option number D इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे भीम बहादुर गुरुंग का तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Sikkim. Sikkim राज्य के बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली स्टील सड़क बनाई गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Gujarat. Next question है, वन मिनट फ्रेंड्स, हाल ही में किस देश की पहली महिला, एक मिनट फ्रेंड्स, शायद ऊपर वाला क्वेश्चन रह गया है, हो गया ऊपर वाला। हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली स्टील सड़क बनाई गई है? तो इसका right answer option number D हो जाएगा गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की पहली महिला विदेश मंत्री बनी मैडलीन अल्ब्राइट का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, अमेरिका देश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी के तहत किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा किस संस्था के साथ इंडियन एग्रीकल्चर टूडर्स 2030 का पुस्तक का विमोचन किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एफएओ द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफएओ के साथ में, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य के जिंग जिक जिंग किंग जरी या लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को को की विश्व विरासत स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Meghalaya. Next question है, भारत का पहला विश्व शांति केंद्र देश के किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुरुग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे के अपने अपने किस डिवीजन में पहला Gati Shakti multi modal cargo terminal GCT चालू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा option number C Asansol. Next question है, अपशिष्ट इस्पात से बनी पहली सड़क परियोजना भारत के किस शहर में शुरू हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सूरत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के निर्यात तैयारी सूचकांक 2021 में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुजरात राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा बेहतर मुद्रा स्वास्थ्य के लिए कार्बन तटस्थ खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है? तो इसका right answer option number B हो जाएगा केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्थान ने दुनिया का पहला वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड डब्ल्यूबीसी जारी किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी विश्व बैंक ने। ऑप्शन नंबर बी हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व बैंक ने। नेक्स्ट है, प्रलय मंडल को किस बैंक के अंतरिम एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A CSC bank. Next question है, एप्लीकेशन को किस बैंक द्वारा पूरी तरह से स्वचालित ऑटो ऋण प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A HDFC bank. Next question है, ऑन डिवाइस वॉलेट के लिए यूपीआई लाइट बैलेंस की कुल सीमा क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी दो हज़ार रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स इसका? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा दो हज़ार रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल विविधीकरण सूचकांक का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका right answer option number B हो जाएगा तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी ने रूस पर अपनी निर्भरता को कम करने के लिए किस पूर्वोत्तर देश के साथ ऊर्जा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस मालवाहक पोत का नाम बताइए जो ब्रह्मपुत्र नदी पर जाने वाला अब तक का सबसे लंबा पोत बन गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C M B Ram Prasad Bismil. Next question है, भारत का पहला virtual smart grid knowledge centre virtual S G K C किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा Option number C power grid. Next question है, कलाई आश्वासन किस पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number C G R Vishwanath. Next question है, पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B Devendra Jhajharia. Next question है, किसे भारत की तेईसवीं नवीनतम महिला ग्रैंड मास्टर डब्ल्यू जी एम के रूप में घोषित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रियंका नूटक्की को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी का अमृत महोत्सव उत्सव के एक भाग के रूप में भारतीय दूतावास द्वारा किस देश में महात्मा गांधी ग्रीन त्रिभुज का उद्घाटन किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Madagascar. Next question है, सिपरी रिपोर्ट के अनुसार 2017-21 के दौरान कौन सा देश हथियारों का सबसे बड़ा निर्यातक था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने अखिल भारतीय कार्यक्रम झरोखा का आयोजन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी बी और सी दोनों, यानी कि वस्त्र मंत्रालय और संस्कृति मंत्रालय, ये दोनों ही दोनों ने ही किया है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय फर्नीचर पार्क बनाया जाएगा? तो इसका right answer option number C हो जाएगा तमिलनाडु राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में देश के पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ग्वालियर शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान गौतम बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिहार राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्यावनवा दक्षिण पूर्व एशियाई खेल वर्ष 2022 किस देश के में आयोजित किया जाएगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वियतनाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली missile M R M R S A M का भारतीय सेना संस्करण डी आर डी ओ द्वारा किस देश के साथ साझेदारी में विकसित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Israel. Next question है, किस संस्थान ने भारत में पानी की समस्याओं को हल करने के लिए एक्वामैप नामक एक नया अंतः विषय जल प्रबंधन और नीति केंद्र स्थापित किया है? इसका right answer option number B हो जाएगा आईआईटी मद्रास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फिल्म ने चौदहवें अकादमी पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? इसका राइट आंसर है option number B CODA film ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में विश्व रंगमंच दिवस का विषय क्या है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए रंगमंच और शांति की संस्कृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की पुस्तक the little book of joy किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है तेन जेसमंड टूटू और टेंजिन ग्यात्सो, इन दोनों ने ही लिखी है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा ए बी और ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को किस देश ने अपने शीर्ष राजकीय सम्मान से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चेक रिपब्लिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रेलवे जोन द्वारा भारत का पहला शक्ति गति शक्ति multi multi modal cargo terminal शुरू किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्वी रेलवे जोन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपना पहला इंडियन सुपर लीग खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Hyderabad FC. Next question है, हाल ही में कौन मारुति सुजुकी इंडिया के नए एमडी एवं सीईओ बने हैं? तो इसका right answer option number B है, Hisashi Takeuchi Takeuchi. Option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेवा कार्यक्रम को लागू करने वाला राज, पहला राज्य कौन बना है? इसका राइट आंसर है option number B Nagaland. Next question है, हाल ही में योगी आदित्यनाथ लगातार कौन सी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दूसरी बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व रमेश चंद्र लाहौटी का चौरासी इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह कौन थे फ्रेंड्स? वह एक पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C Charles Leclerc Kultar Singh Sandhwan को। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Formula One Bahrain Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इसका right answer option number C हो जाए चार्ल्स लेक्लर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डेनिस पार्नेल सुलिवन को वर्ष 2022 का एबेल पुरस्कार मिला है। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो एबेल पुरस्कार दिया जाता है फ्रेंड्स गणित के क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सैफ यू एटीन महिला चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी झारखंड में, झारखंड में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पैंतीसवां सूरज कुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका right answer option number B हो जाएगा फरीदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व मौसम विज्ञान दिवस वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी तेईस मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म भूषण सम्मान पाने वाले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? इसका राइट आंसर है option number C Devendra Jhajharia. Next question है, हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली कागज रहित राज्य विधानसभा बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C Nagaland. Next question है, हाल ही में भारत और किस देश ने स्वच्छ ऊर्जा साझेदारी शुरू की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भारत और जापान देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व गौरैया दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व गौरैया दिवस मनाया गया है फ्रेंड्स 20 मार्च 2022 को। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी एशले बार्टी ने किस खेल से संन्यास लिया लेने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B tennis. Next question है, हाल ही में जारी I Q air की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2021 में दुनिया की सबसे दूषित राजधानी शहर बन गई है। तो इसका right answer option number C हो जाएगा दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सोली सोराबाजी सोराबजी की जीवनी Soli Sorabjee life and times किसने लिखी है? तो ये लिखी है अभिनव चंद्रचूड़ ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार राज्य ओबीसी आयोग का गठन करेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी असम राज्य सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व क्षय रोग दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है प्रतिवर्ष 24 मार्च को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुष्कर सिंह धामी किस राज्य के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये उत्तराखंड के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं Pushkar Singh Dhami. Option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।